अगर दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वान प्लास के डिवाइस में इनकमिंग कॉल नोट रिसीविंग प्रॉब्लेम सॉल्फ कैसे कर सकती हैं अगर दोस्तों इनकमिंग कॉल आप रिसीव नहीं कर पा रहें इनकमिंग कॉल के रिलेटेट कोई भी प्रॉब्लेम हो रहा है तो इस वीडियो को आप अंतक जरू देखेगा मैं आपको कुछ को सब्सक्राइब नहीं कि आए तो सब्सक्राइब करते हुए बैल आइकून को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पैसा कामाना चाहते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रावलिम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो कर करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको करना क्या है अगर दोस्तों आपको इंकामिंग कॉल के रिलेटेट टेक ऐसा प्रॉब्लम आ जाते तो पहले तो मुबाइल की रिचार्ट वगएरा चेक कर ले और मुबाइल प नहीं की आए तो आपको यह जो है डिसेबल कर देनां अहिसको डिसेबल कर देना इस प्रकार से अगर आप इंकमिंग कॉल डिसीब नहीं कर पका रहे तभी आप अगर इससे फिक्स हो जाते है प्रॉब्लेम तो ठीक है अगर नहीं होते तो वीडियो को आन तक देख लेना और और भी आपको सॉलुशन मिलते रहेगा इस वीडियो में ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक जरू ढ़ी करना है कि आपको दोस्तों सेटिंग पर जाना है कि मुडियो करना है ऑर उसके बाद नेट्रोग शेक्टिंग करके चेक करके देखना एक अगर प्रॉब्लेमtechn पार जाता है तो ठीक है अगर problem solve नहीं होते तो दोस्तों आपको next solution यहाँ पर follow करना होगा तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है ठीकि अगर इससे solve हो जाता है ठीकि अगर नहीं हो रहा है तो आप दोस्तों जाए मोबाइल के डाइलर पर three dots में क्लिक कीजिए setting पर जाए क्लिक कीजिए more feature पर जाए और कॉल बेरिंग चेक कीजिए अगर कोई भी option इनेबल है कॉल बेरिंग पर तो आपको कॉल बेरिंग डिसेबल करना होगा डिसेबल करती आपका problem solve हो जाएगा तो इस तरह के से incoming call problem solve कर सकते हैं अगर इन सबसे आपका problem solve हो जाता है तो ठीक है अगर अभी भी problem हो रहा है तो जाए सेटिंग ठीक है सेटिंग पर जाने से पहले प्लेश्टोट में जाए अपना phone service को update कीजिए phone service update करने के बाद चेक करके देख सकते अगर काम हो जाते ही तो ठीक है अगर नहीं होते तो एपन notification पर क्लिक कीजिए और अपना phone service सर्च कीजिए उसके बाद दोस्तों आपको जाना है storage and cache clear storage कर देना उसके बाद बेग कीजिए बेग करने के बाद दोस्तों आपको permission चेक करना है सारे permission enable होना चाहिए और उसके बाद बेग कीजिए मोबाइल को restart कीजिए और चेक करके देखें आपका problem solve हो जाएगा दोस्तों mobile software अगर अपडेट नहीं है तो system पर जाके system update कर लेना ठीक है mobile software अगर अपडेट करोगे तो आपका problem यहाँ पर solve हो जाएगा तो यह था दोस्तों कुछ solutions जब आप incoming call रिसीफ नहीं कर पाते हैं यहाद फिर दोस्तों आप यहाँ पर क्या कर सकते last option आप अपने नेट्रोग operator को contact करकी भी पुछ सकते हैं ठीक है तो इस तरह के से दोस्तों solve क्या जाते incoming call not receive problem उमीड करते आपको वीडियो बसने होगा तेंक्स वाचिंग